Hello and welcome back to step by step study. कैसे हो आप सब? मैं हूं स्वाति और स्वागत करती हूं आप सभी का अपने प्लेटफॉर्म पे। आज की वीडियो का टॉपिक है firmware. लास्ट वीडियो में हमने firmware के बारे में थोड़ा सा पढ़ा था कि जब भी कोई हार्डवेयर कंपोनेंट बन के आता है तो उसके साथ ही हमारा firmware भी उसके उसमें ही डला हुआ आता है। तो अब हम डिस्कस करेंगे कि ये firmware क्या चीज़ है और firmware का सॉफ्टवेयर है या हार्डवेयर है, तो इसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। So let's get started with our video. देखिए, firmware जो है आपका हार्डवेयर क्या होता है? हार्डवेयर वो सब डिवाइसेस होते हैं, वो सब कंपोनेंट्स, वो सब चीज़ें जिनको हम टच कर सकते हैं वो होते हैं हार्डवेयर। जिसे टच नहीं किया जा सकता वो होता है सॉफ्टवेयर, या फिर वो firmware भी हो सकता है। सॉफ्टवेयर और firmware में दोनों में ही डिफरेंस है, right. Hard disk, motherboard, RAM, mouse, speaker, keyboard हो गया आपका, ये सारी चीज़ों को हम टच कर सकते हैं, इसीलिए ये हार्डवेयर कहलाती हैं। आपका ऑपरेटिंग सिस्टम, विंडोज़, आपका जो अंदर डला हुआ एम एस ऑफिस है, एम एस एक्सेल है, इन सब चीज़ों को हम बस देख सकते हैं, इन पे काम कर सकते हैं, लेकिन हम इसको टच नहीं कर सकते, इसीलिए इनको बोला जाता है सॉफ्टवेयर। देखिए, जब भी कोई हार्डवेयर बनता है, चाहे रैम हो, मदरबोर्ड हो, कीबोर्ड हो, सीपीयू हो, स्पीकर हो, उनके अंदर भी एक मेमोरी होती है जो उन्हें हेल्प करती है कि हार्डवेयर के कंपोनेंट सही तरीके से काम करें। उसके लिए firmware डाला जाता है, या फिर हम कह सकते हैं उसके लिए firmware अंदर बर्न होता है। हार्डवेयर बनाते टाइम उसमें काइंड ऑफ सॉफ्टवेयर डाला जाता है जो हार्डवेयर स्पेसिफिक होता है। firmware बाद में चेंज नहीं किया जा सकता, एक बार डल गया उसमें तो उसके बाद उसको चेंज नहीं किया जा सकता। हम उसे बाद में अपडेट ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन हम उसको चेंज नहीं कर सकते अपने firmware को, एक बार डल जाए तो, राइट। हमारा डायरेक्ट इंटरेक्शन भी firmware के साथ नहीं होता है, हमारा डायरेक्ट इंटरेक्शन कभी भी firmware के साथ नहीं होगा, इनडायरेक्टली इंटरेक्ट हम firmware से हमेशा ही करते रहेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल आप ये देख लीजिए, एक वॉशिंग मशीन है, ठीक है, हम उसमें कुछ भी डालते हैं कि भाई इतना इतना टाइम होना चाहिए, ट्वेंटी मिनट्स के लिए इसको जो है वो वर्क करना है और ट्वेंटी मिनट्स के बाद बंद बंद हो जाना है। तो इस वॉशिंग मशीन के पास अपना एक firmware अंदर डला होता है जो उसको बताता है कि ये ट्वेंटी मिनट्स तक ही काम करे। ऐसे ही टीवी रिमोट है आपका, टीवी रिमोट में भी अगर आप वन दबाते हो तो वहाँ पर एक सामने जो चैनल चल जाता है वो फर्स्ट नंबर वाला चैनल चलता है। तो रिमोट में ऐसा क्या चीज़ है जो इसको बताता है कि एक प्रेस करने के बाद में जो आपकी एलईडी स्क्रीन है उसके ऊपर फर्स्ट नंबर वाला चैनल आना चाहिए और कौन सा चैनल आना चाहिए, वो सब ये firmware बताता है, ठीक है, कि किस कंपोनेंट को क्या काम करना है और कैसे करना है वो बताएगा firmware. तो ये जितने भी कंपोनेंट्स हैं इसको आपस में इंटरैक्ट करवा के इनसे काम करवाता है आपका firmware. तो इसीलिए कहते हैं कि Hardware के Hardware जो है वो firmware के बगैर काम नहीं कर सकता। फॉर एग्ज़ाम्पल मदरबोर्ड, उसमें बहुत सारे ट्रांजिस्टर्स होते हैं, मॉसफेट्स होते हैं, जेफेट्स लगे होते हैं, तो उन सबको प्रॉपरली काम कराने के लिए firmware होता है ताकि ये सब के सब जो है ये प्रॉपरली काम कर सकें, इसीलिए इसमें firmware लगाया जाता है। ऐसे ही मैंने रिमोट कंट्रोल बताया आपको, वॉशिंग मशीन का एग्जांपल बताया। तो firmware को चेंज नहीं किया जा सकता, बट firmware को अपडेट किया जा सकता है, बट firmware को डिलीट हम नहीं कर सकते because ये रोम में स्टोर्ड होता है। ये हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है, इसके बारे में और। तो हमारे फ़ोन में तीन तरीके के updates आते हैं। हमारे फ़ोन में तीन तरीके के updates आते हैं। पहला अपडेट होता है कि पहला प्ले स्टोर में जाके अपनी एप्लीकेशन को अपडेट करना, ठीक है, ये महीने दो महीने में आता रहता है। फिर दूसरा अपडेट आता है अपने एंड्रॉयड वर्जन को अपडेट करना, जो दो से तीन महीने में आता है। फिर तीसरा एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट अपडेट आता है जिसको हम इग्नोर भी कर देते हैं, वो होता है Hardware अपडेट का। ये छः महीने से लेकर एक साल दो साल में कभी भी आ सकता है। तो यही जो Hardware अपडेट होता है यही होता है आपका firmware अपडेट। ऑल राइट, तो ये जो है कंपनी डायरेक्ट भेजती है वहाँ से, ताकि आप अपने जो Hardware है, जो आपका firmware है, उसको अपडेट कर सकें। तो सबसे पहला यहाँ पर Hardware होता है। जो आपका Hardware है उसी के साथ साथ ही हमारा firmware या फिर कह सकते हैं कि Software अटैच्ड आता है। जब ये Hardware कंपनी में बन रहा होता है, फैक्ट्रीज़ में बन रहा होता है, तभी साथ साथ ये firmware को भी इस Hardware में इंस्टॉल कर देते हैं। ये firmware क्या हेल्प करता है, ये firmware देखता है कि ये Hardware जो है सही से काम कर रहा है या नहीं, या इस, इस Hardware को कैसे काम करना है। फॉर एग्ज़ाम्पल मैंने पेन ड्राइव लगाई और मैं चाहती हूँ कि इसमें सारे के सारे सॉन्ग्स आ जाएं, राइट। तो ये पेन ड्राइव में कैसे पता चलेगा पेन ड्राइव को कि भाई मैं अब इस पोर्ट में लग चुकी हूँ और मेरे को अब इसमें से सारे के सारे जितना भी मेरा डाटा है वो अब मेरे को ऑपरेटिंग सिस्टम पे ला के देना है। तो वो कैसे पता चलेगा? वो इस पेन ड्राइव में जो firmware होगा वो इसको बताएगा कि ये इस पोर्ट में लग गया है और अब आपको ये जो है इसकी पूरी प्रॉपर फंक्शनिंग के बारे में इसको firmware ही बताएगा पेन ड्राइव को। इसी तरीके से रिमोट कंट्रोल, कोई भी चीज़, ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन्स हो गई आपकी, आपके जो ट्रैफिक लाइट्स होती हैं उसमें भी firmware लगा होता है जो बताता है कि कितने टाइम बाद उसको बंद होना है, कितने टाइम बाद चलना है, कितने टाइम बाद क्या होना है। तो वो सब चीज़ें जो है वो firmware बताता है। उसमें भी एक तरीके का सॉफ्टवेयर ही हम इसको कह सकते हैं, बट ये पूरा सॉफ्टवेयर नहीं है, ये हार्डवेयर के अंदर लगा हुआ आता है, तो इसको हम firmware बोलते हैं। ठीक है, सॉफ्टवेयर एक कम्प्लीटली डिफरेंट चीज़ हो जाती है, लेकिन हम ये भी कह सकते हैं कि डिफरेंट भी होता है लेकिन ये एक जैसा भी है, राइट। मतलब ये एक हार्डवेयर में ऐसी चीज़ लगी हुई आती है जो काम करती है, हार्डवेयर को ये बताती है कि कैसे काम करना है, हार्डवेयर के कंपोनेंट्स सही से काम करें और कैसे काम करना है वो firmware बताएगा उसको, राइट। तो ये काम क्या करती है, ये सॉफ्टवेयर की तरह काम करती है, लगी हुई हार्डवेयर में आती है पर काम करती है ये सॉफ्टवेयर की तरह। सो, हमारे हार्डवेयर के पास कुछ तो होना चाहिए जो किसी कमांड को समझ सके कि कोई कमांड आ रही है तो उसको समझ सके कि कैसे क्या होना चाहिए। तो ये डाला जाता है ताकि समझ सके कि भाई सीडी डाली गई है तो अब मुझे ऑपरेटिंग सिस्टम में डलना है और मुझे ऑपरेटिंग सिस्टम में डल के क्या करना है, मुझे चलना है या फिर अपडेट होना है, राइट। तो मोबाइल और मदरबोर्ड में अपना firmware होता है, ये हम सबको पता है। मोबाइल, मदरबोर्ड, आपका सीपीयू, आपके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जैसे कि आपकी टीवी, रिमोट, इन सब में ही अपना firmware होता है। बायोस जो है ये एक काइंड ऑफ firmware है जो operating install operating system install करने में हेल्प करता है आपकी। तो आपको ये बताना है कि यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है कि बायोस क्या है। बायोस भी एक firmware ही है। अगर आपके उसमें ऑप्शन आए कि सॉफ्टवेयर है या firmware, तो बायोस एक firmware है, राइट, जो हेल्प करता है, जो ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करने में हेल्प करता है आपकी। सो, होता क्या है आपका बेसिकली, ये किस तरीके से आपका बनता है, ये देखिए। जैसे ये हो गया आपका हार्डवेयर, हार्डवेयर के साथ साथ ही आपका लगा आता है firmware, जो एक तरीके का सॉफ्टवेयर आप कह सकते हो, बट हार्डवेयर स्पेसिफिक होता है ये। इसके साथ साथ ही जब ये मैन्युफैक्चर हो रहा होता है कोई भी हार्डवेयर पार्ट, तो उसके साथ साथ firmware लगा आता है जो बताता है इस हार्डवेयर को कि कैसे काम करना है। इस firmware के बगैर ये हार्डवेयर काम नहीं करेगा, राइट। तो ये हेल्प करता है हार्डवेयर को काम करने में। उसके बाद में ये firmware ही, मान लो हार्डवेयर में कोई ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड होना है या फिर सॉफ्टवेयर को काम करना है, तो फिर आता है आपका सॉफ्टवेयर, राइट। सॉफ्टवेयर जैसे कि ऑपरेटिंग सिस्टम, ये Hardware हो गया। Hardware के अंदर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, लोड ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे कि विंडोज़, मैकेंटॉश, ये सब ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम को आप और क्या बोलते हो? इसको हम सिस्टम सॉफ्टवेयर भी बोलते हैं। और सिस्टम सॉफ्टवेयर में आपके आते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर में काम करते हैं आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन-कौन से? जैसे कि आपका हो गया M S Office, Google Chrome, M S Access, ये सारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं जो सिस्टम सॉफ्टवेयर के अंदर काम करते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर के ऊपर काम करते हैं, राइट। आई होप आपको समझ में आया होगा फर्मवेयर के बारे में। तो मशीन में जो माइक्रो प्रोसेसर होते हैं, आपकी वॉशिंग मशीन में जो माइक्रो प्रोसेसर्स होते हैं, वो इनको बताते हैं कि कितने मिनट में चलना है, कितना मिनट जो है पानी कितना गर्म आना चाहिए, कितना स्पिन होना चाहिए। तो माइक्रो प्रोसेसर में भी फर्मवेयर जो होते हैं वो इनबिल्ट होते हैं, राइट। एग्जाम्पल हम ले सकते हैं कि भाई remote control, dish washer, washing machine, इन सब में जो सॉफ्टवेयर होता है वो होता है फर्मवेयर। ये फैक्ट्री से डल के आता है और ये कहाँ पर डल के आता है ये आपको याद रखना है कि फर्मवेयर कौन सी मेमोरी में डल के आता है आपका। तो फर्मवेयर आपका रोम में डल के आता है। रोम एक परमानेंट मेमोरी है या फिर कह सकते हैं नॉन वॉलेटाइल मेमोरी है आपकी। ऑलराइट, सो जो फर्मवेयर है आपका ये फैक्ट्री से डल के आता है नॉन वॉलेटाइल मेमोरी में, राइट। अब वॉलेटाइल क्या होती है और नॉन वॉलेटाइल क्या होती है हम ऑलरेडी कर चुके हैं, तो आई होप आपको बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन फिर भी हम एक थोड़ा सा ब्रीफ ले लेते हैं कि वॉलेटाइल क्या होती है। वॉलेटाइल मेमोरी वो होती है मतलब कि जैसे कि रैम, वॉलेटाइल में आ जाता है रैम, नॉन वॉलेटाइल में आ जाता है रोम। वॉलेटाइल रैम मतलब रीड ओनली मेमोरी, मतलब कि ऑन हुआ, डेटा रैम में गया, कंप्यूटर ने काम किया, फिर जैसे ही कंप्यूटर बंद हुआ तो वो डेटा वापस से रैम से उड़ जाता है या फिर हम कह सकते हैं डिलीट हो जाता है। नॉन वॉलेटाइल होता है परमानेंट मेमोरी, जैसे कि C D ROM, C D, H D, D V D, ये सब होता है नॉन वॉलेटाइल मेमोरी में, राइट। सो ये जो आपका फर्मवेयर है ये कहाँ पर डल के आता है आपका, ये आता है नॉन वॉलेटाइल मेमोरी में डल के, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, firmware comes in your non volatile memory. So ये है जैसे C Ds, D V Ds, hard disk, ये सब में होता है आपका Firmware. तो I am sorry कि अगर आपको ये पूछे कि किस चीज़ में डल के आता है तो आपको ये याद रखना है कि ये आता है आपका जो नॉन वॉलेटाइल है उस मेमोरी में डल के आता है, वॉलेटाइल में नहीं, ठीक है। तो जैसे 2013 से पहले हम जो firmware है उसको अपडेट नहीं कर सकते थे, बट 2013 के बाद अपडेट कर सकते हैं। Firmware के बिना ना कंप्यूटर किसी भी काम का नहीं होता। Firmware है तो कंप्यूटर चलता है, firmware नहीं है तो कंप्यूटर नहीं चलेगा। Because computer को भी तो इंस्ट्रक्शन देने वाला कोई आ, कोई सॉफ्टवेयर होना चाहिए अंदर कि भाई अब उसको चलना है, तो वो इंस्ट्रक्शन कौन देगा। अब भाई कंप्यूटर में आपने सॉफ्टवेयर को लोड कर दिया, आपने ऑपरेटिंग सिस्टम को तो लोड कर दिया, लेकिन कंप्यूटर को ये चीज़ कौन बताएगा कि ऑपरेटिंग सिस्टम लोड हो रहा है या फिर अब आपको अब सीडी डल गई है, अब आपको ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड करना है, अपने अंदर विंडोज़ को लोड करना है, ये चीज़ कौन बताएगा कंप्यूटर को? तो ये चीज़ कंप्यूटर को बताता है firmware, ठीक है। Firmware Hardware के एक हिस्से में जुड़ा होता है। Firmware जो होता है, firmware में भी किसी भी Hardware के बेसिक फंक्शन को परफॉर्म करने के इंस्ट्रक्शंस या प्रोग्राम होते हैं, इसीलिए हम firmware को Hardware के लिए सॉफ्टवेयर भी बोल देते हैं, राइट। तो हम दोबारा से सुन लो, firmware में किसी भी Hardware के बेसिक फंक्शन को परफॉर्म करने के इंस्ट्रक्शंस या फिर प्रोग्राम होते हैं, इसीलिए हम firmware को Hardware के लिए सॉफ्टवेयर भी बोल देते हैं। Firmware ऐसा प्रोग्राम है जो Hardware को के साथ जुड़ के आता है, राइट। बायोस भी firmware है जो कंप्यूटर के रोम में स्टोर्ड रहता है, तो ये आपको याद रखना है, बायोस एक firmware है जो कंप्यूटर के रोम में स्टोर्ड रहता है। ये हमने पहले भी करा था बायोस के बारे में। ऑल राइट, तो firmware देखिए 2013 से पहले जो है firmware को हम अपडेट नहीं कर सकते थे, राइट। लेकिन 2013 के बाद में कंपनी को ऐसा लगा कि हमें जो है firmware को अपडेट कर देना चाहिए, because क्या हुआ था, जब ये firmware हैक हुआ तो जब हैक किया गया था, जब हैकर्स के द्वारा, उसके बाद ही इसका अपडेट आना शुरू हुआ। उसके बाद ही कंपनी को लगा कि भाई ये हैक भी हो सकता है, तो हमें इसको टाइम टू टाइम अपने Hardware को अपडेट करते रहना चाहिए। तो वो Hardware, तो firmware अपडेट Hardware की परफॉर्मेंस में सुधार या नए फीचर्स को जोड़ने के लिए किया जाता है, ठीक है। Firmware अपडेट किस लिए होता है? Hardware की परफॉर्मेंस को सुधार, सुधारने के लिए या फिर नए फीचर्स को जोड़ने के लिए firmware को अपडेट किया जाता है। Firmware अपडेट करने से डिवाइस की जो वर्क कैपेसिटी है वो बढ़ जाती है। और firmware को अपडेट करने के लिए आप सीधा क्या कर सकते हैं, प्रोडक्ट के मैन्युफैक्चरर की वेबसाइट पे री अपडेटेड वर्जन को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर सीडी या फिर डीवीडी से भी हम उसको डाउनलोड कर सकते हैं, राइट। तो कंप्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम में जो होता है, कंप्यूटर में ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड करने से पहले firmware सभी Hardware डिवाइस को चेक करता है कि वो ढंग से काम कर रहे हैं या नहीं। उसी के बाद में ऑपरेटिंग सिस्टम को रैम में लोड करके काम करने की पोजीशन में लाया जाता है, ठीक है। Firmware कंप्यूटर में कहाँ स्टोर होता है? तो firmware आपको ये याद रखना है कि firmware कंप्यूटर में कहाँ स्टोर होता है। तो firmware एक पर्टिकुलर मेमोरी में स्टोर होता है जिसे हम फ्लैश रोम भी बोलते हैं या ई ई रोम भी हम इसको बोल सकते हैं, राइट। तो I hope आपको समझ आया होगा कि firmware है क्या चीज़। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं Hardware, firmware और Software. तो आप ये कह सकते हो कि firmware जो है, firmware Hardware के साथ ही लगा हुआ आता है। ये एक टाइप ऑफ Software है, Software नहीं, एक टाइप ऑफ Software है जो हेल्प करता है, जो बताता है कि Hardware को कैसे काम करना है, क्या काम करना है, ये सब कुछ firmware बताता है, ठीक है। Hardware के सारे कंपोनेंट्स को मिलके कैसे एक साथ काम करना है ये बताएगा आपका firmware. ये छोटी सी डेफिनेशन है ये कि Hardware के सारे कंपोनेंट्स को मिलके कैसे काम करना है वो बताएगा firmware. अब कीबोर्ड हो गया, उसके अंदर भी एक firmware है, राइट। आपका माउस हो गया, उसके अंदर भी एक firmware है। माउस का firmware क्या करेगा, अब आप लेफ़्ट क्लिक करते हो, जब राइट क्लिक करोगे तो एक मेन्यू आ जाएगा, लेफ़्ट क्लिक करोगे तो बटन प्रेस होके क्या हो जाता है, वो सिलेक्ट हो जाता है और आपका जो आइकन है वो ओपन हो जाता है। तो माउस को कैसे पता चल रहा है कि भाई लेफ़्ट क्लिक कर रहा हूँ मैं, तो भाई इस मेरे को क्या करके देना है, आइकन को क्लिक करना है और आइकन को ओपन कर देना है। और भैया अगर ये मुझ पे राइट क्लिक करते हैं, अगर ये मेरे राइट क्लिक करते हैं तो मुझे क्या करना है, एक इस तरीके की वो खोल देनी है, एप्लीकेशन खोल देनी है जिसमें एक मेन्यू बार खोल देना है। तो ये कैसे पता चलेगा उसको, तो जो माउस के अंदर एक इनबिल्ट Firmware है, वो इसको बताएगा कि भाई लेफ़्ट क्लिक होगा तो आपको आइकन्स को ओपन कर देना है, राइट क्लिक होगा तो आपको ये मेन्यू बार खोल देना है, राइट। तो Firmware का काम होता है मोटा मोटा सा ये। तो अब पढ़ लेते हैं Hardware के बारे में थोड़ा सा। Physical components of electronic device such as peripheral devices, CPU and mouse. ये बॉडी ऑफ एनी डिवाइस होता है Hardware, body of any device. Hardware एक कंप्लीट डिवाइस है, physical unit of, physical unit of a device इसको बोला जाता है। एग्जाम्पल है Hardware के जैसे keyboard, mouse, speaker, motherboard. And Hardware जो है it can not operate without a firmware. ये it's very important point to note that कि Firmware के बगैर Hardware ऑपरेट नहीं हो सकता, क्योंकि Firmware ही Hardware को बताता है कैसे चलना है, क्या करना है। तो Hardware को बताने वाला भी कोई चाहिए होता है और वो बताता है आपका Firmware. सो Firmware से यहाँ पर हम पढ़ लेते हैं सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस और प्रोग्राम्स। ये रिटर्न नहीं है, ये रिटर्न है। Written in machine language which are use to operate Hardware. ये कुछ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस हैं या फिर हम इसको कह सकते हैं प्रोग्राम है, सेट ऑफ प्रोग्राम है, ठीक है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस या प्रोग्राम जो मशीन लैंग्वेज में लिखे जाते हैं which are use to operate the Hardware. Then these are set of instructions, firmware. It can not be changed after production. हम इसको चेंज नहीं कर सकते, बट 2013 के बाद जब हैकिंग वगैरह हुई Firmware की तो हम इसको अपडेट कर सकते हैं, इसको हम डिलीट नहीं कर सकते, राइट, डिलीट नहीं कर सकते कि भी हम चाहें कि Firmware को डिलीट कर दें तो हम उसको डिलीट नहीं कर पाएँगे। Firmware के बगैर आपका कंप्यूटर स्टार्ट नहीं होगा। Firmware को हार्ट ऑफ डिवाइस भी बोला जाता है। एग्जाम्पल है Firmware के जैसे बायोस, टीवी प्रोग्राम, ठीक है, रिमोट, टेलीविज़न रिमोट के अंदर Firmware होता है, वॉशिंग मशीन के अंदर Firmware है आपकी, आपके हर जो Hardware चीज़ बन के आती है ना कंपनी से, उसके अंदर होता है आपका Firmware, जो उस Hardware को बताता है कैसे काम करना है। उसके अंदर जितने भी कंपोनेंट्स लगे होते हैं, उस Hardware में जितने भी कंपोनेंट्स लगे होते हैं, ये बताता है कि भाई उन कंपोनेंट्स को कैसे काम करना है और उनको इकट्ठे काम कैसे करना है। अब जब भी कोई फॉल्ट आ जाता है इन कंपोनेंट्स में तो उस टाइम में हम इनको क्या कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं। तो Firmware में क्या हो सकता है कि हम इसको अपडेट कर सकते हैं, कुछ चेंज नहीं कर सकते, सिर्फ इनकी अपडेशन हो सकती है। जब लगता है कि भाई कंपनी को लगता है कि बग आ गया उसमें या ऐसा कुछ हो गया, तो वो क्या कर देते हैं कि कह देते हैं कि अपडेट कर लो इसको।
यहीं पर सॉफ्टवेयर की बात करें तो हम collection of instructions that tells computer how to perform a particular task. ये कलेक्शन ऑफ पर्टिकुलर इंस्ट्रक्शंस हैं जो कंप्यूटर को बताते हैं कि how to perform a particular task. Example है आपका system software and application software. System software में आपको पता है विंडोज़, मैकिंटॉश, ये सब आ जाते हैं। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में आ जाते हैं आपके M S Office, M S Word, ये सब होते हैं आपके application software. All right, software can be big but main जो फर्मवेयर है वो यूजुअली छोटे होते हैं। फर्मवेयर यूजुअली छोटे होते हैं लेकिन सॉफ्टवेयर बहुत बड़े भी हो सकते हैं। सॉफ्टवेयर को हम चेंज कर सकते हैं कॉन्स्टेंटली, राइट, लेकिन हम फर्मवेयर को चेंज नहीं कर सकते। हम इसको अपडेट कर सकते हैं और वो भी अपडेट इसका दो साल, तीन साल, एक साल में इस तरीके से आता है अपडेट। वो भी जब कंपनी को लगता है कि नीड है इसके फर्मवेयर में चेंज करने की, इसके हार्डवेयर में कुछ चेंजेस करने की नीड है, तभी ये फर्मवेयर जो है जब कंपनी को लगेगा कि इस हार्डवेयर की फंक्शनिंग को थोड़ा सा हमें और इम्प्रूव करना है, थोड़ा सा और बेटर करना है, तब ये चीज़ आती है, राइट। तो operating system, Microsoft Office, Google Chrome, ये सब आपके सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल्स हैं। So I hope it is clear to you firmware क्या होता है। अगर फिर भी कोई डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन आपके पास ओपन है, आप उसमें कमेंट कर सकते हैं। Till then take care and keep studying.